हेलो दोस्तों, तो हमारे ASTRAVIDYA यूट्यूब चैनल पर मैं आपका स्वागत करता हूं। तो आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं चाइना तिब्बत संघर्ष के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तिब्बत के भौगोलिक स्थिति की बात की जाए तो ये।
एक काफ़ी 2.4 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का और ये होमलैंड है कुछ तिब्बतन जमातियों का और काफ़ी सारी अन्य जमातियां भी यहाँ पे रहती है। तिब्बत के एरिया को देखा जाए तो ये दुनिया में सबसे ऊंचाई पर और पहाड़ों वाला देश भी कहा जा सकता है, क्योंकि माउंट एवरेस्ट और हिमालय पर्वत श्रृंखला भी तिब्बत से ही जाती है। इसकी शुरुआत को देखा जाए तो 1949 में Mao zedong ने पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना की घोषणा की थी, जो कि एक खूनी गृह युद्ध और क्रूरता से पैदा हुआ साम्यवादी राज्य था। और उसी वक्त साम्यवादी राष्ट्र के स्थापना के बाद Mao zedong ने यह भी ठान ली थी कि किसी न किसी तरह तिब्बत पर चीन का कब्जा होना चाहिए। और 1950 में 14वें Dalai lama 15 साल के हुए और उन्होंने आधिकारिक तौर पर तिब्बत के प्रमुख पद का ग्रहण किया था। चाइना ने 1950 से ही अपनी आर्मी धीरे-धीरे तिब्बत में घुसाना चालू कर दिया था और 1951 आते आते Chinese army काफ़ी अंदर तक तिब्बत में घुस चुकी थी और तिब्बत के पास काफ़ी कमज़ोर सेना होने की वजह से चाइना को कुछ वक्त ज़्यादा कंपटीशन भी नहीं मिला। सिर्फ 8000 की फौज तिब्बत के पास थी और उनका सफाया करने में चाइना को कोई ज़्यादा मुश्किलें भी नहीं आई थी। उसी सिचुएशन को देखते हुए 1951 तक Chinese army काफ़ी अंदर तक तिब्बत में कब्जा कर चुकी थी और इसी सिचुएशन को देखते हुए तिब्बतन लीडर्स पर चाइना ने दबाव बनाना शुरू किया और इसी दबाव में आकर तिब्बतन लीडर्स से 17 पॉइंट एग्रीमेंट Chinese army ने साइन करवा लिया और इसी, इसी 17 पॉइंट एग्रीमेंट के तहत तिब्बत को एक स्वायत्त क्षेत्र तथा उनके धर्म और रिलीजियस के सम्मान करने की गारंटी चाइना ने दी थी। और इसी एग्रीमेंट के तहत Lhasa, जो कि तिब्बत की राजधानी है, वहाँ पे चीनी सैन्य मुख्यालय स्थापन करने की अनुमति भी चाइना ने ले ली थी। चाइनीज सरकार इसे एक लीगल करार के रूप में मानती है, दोनों सरकार की अनुमति भी मानती है, लेकिन तिब्बत के लोग इसे अमान्य करते हैं क्योंकि ये एक करार दबाव के रूप में तिब्बत के साथ किया गया था। इसी चाइनीज आक्रमण के चलते तिब्बतन जनता में उनके खिलाफ असंतोष की भावना जन्म लेने लगी और इसी को दबाने के लिए Chinese army अलग-अलग उपाय करती थी। लेकिन उन्नीस सौ उनसठ में एक विद्रोह Lhasa में आयोजित किया गया, जिसमें हजारों तिब्बती लोग चाइना के इस आक्रमण के विरोध में शामिल हुए। लेकिन Chinese army ने काफ़ी क्रूरता से इस विद्रोह को दबा दिया और हजारों लोगों की हत्या की गई।
इसी घटना के साथ चौदहवें Dalai lama और उनके आधिकारिक मंत्रियों को जान का खतरा महसूस हुआ और तभी कुछ अस्सी हजार तिब्बती लोग और चौदह Dalai lama भारत आ गए, भारत में शरण आ गए। और आज तक भारत में कम, कम से कम डेढ़ लाख के आसपास तिब्बती शरणार्थी आ गए हैं।
और 1965 में Chinese government ने टिबेटन ऑटोनॉमस रीजन टार की स्थापना की और ये चाइना का दूसरा सबसे बड़ा और लीस्ट डेंसली पॉपुलेटेड एरिया का कहा जाता है।
और 1966 में Mao zedong ने cultural revolution Tibet में स्टार्ट किया। इसका मकसद ये था कि तिब्बत की संस्कृति को पूरी तरह से नष्ट किया जाए और वहाँ पे कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी उन पर थापी जाए। इसी वजह से cultural revolution के तहत हज़ारों लोगों को मारा गया और कुछ हज़ारों की संख्या में लगभग मोनेस्ट्रीज और कल्चरल आर्टिफैक्ट्स जो कि तिब्बतन ओरिजिनल लोगों के थे उनको डिस्ट्रॉय किया गया।
और इसी cultural revolution के तहत चाइना ने अपने साम्यवादी विचारधारा को जबरन तिब्बतन लोगों को, लोगों के ऊपर थापना शुरू किया और उनकी संस्कृति को धीरे-धीरे नष्ट करना चालू कर दिया। और इसी वजह से तिब्बत में चाइना के विरोध में काफ़ी सारे लोग संगठित हुए और आंदोलन करने लगे और इसी आंदोलन को दबाते हुए चाइना ने हजारों लोगों को टॉर्चर करके उनके बॉडी पार्ट्स काट के और अलग-अलग तरीकों से उनके, उनको मारना शुरू कर दिया। और आंकड़ों की माने तो ये ऑफिशियली आंकड़े जो आए बाहर आए हैं, लेकिन एक्चुअल आंकड़ों की बात की जाए तो इससे भी कुछ ज़्यादा ही भयानक तरीके से लोगों को ज़्यादा, ज़्यादा लोगों को मारा गया है। और 10 साल के आंकड़ों की बात की जाए तो लगभग 1.2 मिलियन, लगभग 12 लाख के आसपास लोगों का कत्ल किया गया और काफ़ी सारे लोगों को भूखे पेट रखा गया कि उनकी जान चली जाए।
और इसी cultural revolution के भयानकता की बात।
को जो विरोध करता था उन लोगों को अपने बच्चों को जिंदा ही गाड़ने की सज़ा दी गई। और इसी cultural revolution के विरोध में जो लोग खड़े थे उनके बॉडी पार्ट्स जैसे कान, नाक सार्वजनिक रूप से खड़े करके काट दिए जाते थे, जिससे कि लोगों में Chinese government के प्रति डर पैदा हो और वो उनको विरोध ना करे। और दुनिया में ये cultural revolution न सिर्फ चाइनीज़ हिस्ट्री में बल्कि पूरी दुनिया में सबसे ब्लडीएस्ट चैप्टर के रूप में गिना जाता है, क्योंकि इसमें कई हज़ार लोगों को टॉर्चर किया गया और बहुत से लोगों को मार दिया गया था। और बाद में 1987 में 14वें Dalai lama ने तिब्बत को एक शांति रूप क्षेत्र के रूप में स्थापित करने का आह्वान किया और चीन के भीतर ही वास्तविक एक ऑटोनॉमस रीजन चीन के साथ मिलकर बनाने के लिए चीन सरकार से बातचीत जारी रखी। और 1988 में तिब्बत में दंगे भड़कने के बाद चीन ने तिब्बत में मार्शल लॉ लागू किया और 1989 में 14वीं Dalai lama को शांति के उनके प्रयत्नों के लिए तिब्बत में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और 1993 में चीन और Dalai lama के बीच वार्ता टूट गई। आंकड़ों की बात की जाए तो लगभग पैंतीस हजार चीनी सैनिकों ने तिब्बत पर हमला किया था और उन्होंने एक एक कर हजारों तिब्बतियों की जान ले ली। उन्हें यातना देकर, टॉर्चर कर कर विभिन्न तरीकों से उन्होंने तिब्बतियों को मारना शुरू किया था। और पूरे आंकड़ों की बात की जाए, ऑफिशियल जो आंकड़े आए हुए, तो उनके हिसाब से लगभग 12 लाख तिब्बती लोगों की हत्या Chinese army ने की थी और लगभग 6000 के करीब करीब मॉनेस्ट्रीज उन्होंने डिस्ट्रॉय की थी। लेकिन ये आंकड़े ऑफिशियल है, लेकिन एक्चुअल आंकड़ों की बात की जाए तो इससे कहीं ज़्यादा लोगों की हत्या वहाँ पर की गई थी।
और विभिन्न सोर्सेस की माने तो लगभग 1950 से लेकर 1984 तक के जेलों और टॉर्चर डिटेंशन सेंटर में लगभग दो लाख साठ हज़ार से भी ज़्यादा लोगों की ने जान, अपनी जान गंवाई है तिब्बत के। और 2009 के बाद में की सिचुएशन की बात की जाए तो काफ़ी सारे लोगों ने चाइना शासन के विरोध में खुद को आग लगा दी थी और सौ से भी ज़्यादा लोग चाइनीज़ शासन के विरोध में उतरे थे और वो चाइनीज़ टॉर्चर के शिकार बन गए।
और तिब्बत के इतिहास में अगला।
व्यक्ति रहता है Panchen Lama. Dalai lama के बाद में कोई इम्पोर्टेंट फिगर होगी तिब्बत में तो वो रहती है Panchen Lama की। Dalai lama परंपरागत रूप से Panchen Lama का चुनाव करते हैं और वो कहाँ पैदा होगा, किस परिवार से होगा और किस स्थान पे तिब्बत में जन्मेगा, ये आध्यात्मिक रूप से Dalai lama ही तय करते हैं। और तिब्बत की परंपरा के अनुसार Dalai lama हर एक नए Panchen Lama का चुनाव करते हैं, जो कि एक छोटा सा बच्चा होता है, वो कहाँ पर पैदा होगा, उसकी जगह कौन सी होगी और वो कौन से परिवार में जन्मेगा, ये Dalai lama आध्यात्मिक रूप से तय करते हैं। और इसी प्रक्रिया का हिस्सा Panchen Lama भी है। और Panchen Lama उस प्रक्रिया का हिस्सा है जिसके द्वारा नए Dalai lama का चुनाव किया जाता है। तिब्बत में कोई भी नया Dalai lama चुनना हो तो उसका चुनाव Panchen Lama के द्वारा ही किया जाता है। वर्तमान समय में अगर देखा जाए तो चौदहवें Dalai lama तिब्बत के आध्यात्मिक नेता है और दसवें Panchen Lama के मृत्यु के बाद Gedhun Choekyi Nyima नामक एक बालक को चौदहवें Dalai lama द्वारा ग्यारहवें Panchen Lama के रूप में घोषित किया गया था। हालांकि ग्यारहवां Panchen Lama की घोषणा होने के कुछ ही दिन बाद चीनी अधिकारियों ने इस छह वर्षीय बच्चे को और उसके परिवार का अपहरण कर किया और ग्यारहवें Panchen Lama के जगह और एक नए बच्चे को स्थापित किया गया, जिसका नाम था Gyaltsen Norbu. और ओरिजिनल ग्यारहवें Panchen Lama बच्चे की बात की जाए तो 17 मई उन्नीस सौ पचानवे से लेकर आज तक उस बच्चे के बारे में किसी ने भी नहीं सुना है और उस बच्चे के बारे में कोई भी जानकारी Chinese government ने पब्लिक नहीं की है। वो बच्चा कहाँ है, किस हाल में है, ये सिर्फ Chinese government ही जानती है। तो इस वीडियो को हम यही समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।